असलाम उलेकम दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ सिमेंटिक के बारे में कि प्रोग्राम्मिंग में सिमेंटिक क्या है तो बगए टाइम्ज आया कि यह चलिए शुरू करते हैं Semantic What is Semantic तो क्या है कि जब भी हम कोई program बनाते हैं तो उसके अंदर अलग-अलग instructions होती है अलग-अलग statement होती है हर एक instruction का हर statement का अपना एक meaning होता है हर statement अपना एक काम perform कर रही होती है हर एक का अपना एक operation होता है जो perform होना होता है Semantic जो है यह programming language में लिखी गई instructions या statement को कोई meaning देता है For example, अगर हम कोई statement या instruction लिखते हैं तो वो statement या instruction जो है वो क्या काम perform करेगी उसका क्या मतलब है यह है semantic Example में अगर हम देखें मैंने यह example लिखी हुई है Sum is equal to A plus B यह हमारे पास एक instruction है तो इसका मतलब क्या है इस statement का मतलब क्या है यह क्या काम perform करती है इसको हम बोलते हैं semantic For example, यह statement क्या करती है A के अंदर एक value है 2 B के अंदर एक value है 3 A plus B है दोनों को हमने add किया 2 plus 3 कितने होगे 5 यह 5 किसके equal आ रहा है Sum के equal आ रहा है यानि के A plus B का sum जो है वो है 5 तो इस statement का मतलब क्या निकल के आया के दो values को add करने के लिए यह statement लिखी गई है दो values को add करने के लिए यह instruction लिखी गई है तो semantic क्या है Semantic यह है कि किसी statement के मतलब के बारे में بتाना कि programming language में जो हमने statement लिखी है जो हमने statement लिखी instruction लिखी है इसका क्या मतलब है that is called semantic तो चलिए आप इसको लफजी तोर पर पढ़ते हैं Point No.1 Semantic Semantic gives meaning to statements of a programming language Semantic जो है किसी भी programming language में लिखी हुई instruction जा statement को कोई meaning देते है No.2 It describes that the sequence of operation to be performed by a computer when executing the statements of a computer program Semantic बताता है किसी statement में जो operation perform होना है वो किस तरहां से होगा किस sequence होगा किस तरहां से program की statement चलेंगी और इनकी operation, इनकी calculation कैसी होगी इसका meaning क्या है, इसका मतलब क्या है For example, sum is equal to a plus b एके अंदर कोई value है 2 बी के अंदर कोई value है 3 2 plus 3 is equal to sum तो semantic हमें ये बता रहा है कि कुछ sum अगर equal हो a plus b के दो values अगर उसके अंदर रखी जाएं तो ये statement किसी भी value को add करने के लिए इसका मतलब है कि दो values को हम किस तरहां से add कर सकते हैं तो ये था आज का हमारा lecture जिसमें हमने बात की semantic के बारे में I hope कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी like this video, share this video and comment below this video if you have any question thanks for watching, subscribe focus group अल्हाफेज